अध्याय 13 तम नामक एक नर्क और है, जहां कडाके की सरवी पड़ती है। चौथा नर्क निक्रंतन नामक नर्क है। ये सारे नर्कों में प्रधान है। इसमें कुमहार की चाक के समान बहुत से चक्र लगातार घूमते रहते हैं। और पापी प्राणियों को इनमें पीस दिया जाता है। पांचवा नर्क असी पत्रवन नामक एक नर्क है। छटवा नर्क तप्त कुम नामक नर्क है। जहां चारों और लप्टे ही लप्टे लोहे के घड़े में मौजूद रहती हैं जो बहुत तपे हुए होते हैं। उसे तरह एक सात्वा सब्त बालु का नर्क और होता है। हे पिताश्री, इस से पहले सात्वे जन्म में मैं एक वैश्य कुल में पैदा हुआ था। उस समय पौसले पर पानी पीने को जाती हुई गायों को मैंने रोक दिया था। उस पाप कर्म के फल से मुझे अत्यन्त भेंकर नर्क में जाना पड़ा, जो आग की लप्टों से घिरा हुआ था। मुझे वहां कुछ सौ वर्षों से अधिक समय बिताना था। मैं महान ताप और पीडा से संतप्त रहता था। प्यास और जलन हमेशा बनी रहती थी। एक दिन अचानक ही बड़ी सुख देने वाली ठंडी हवा चलने लगी। उस समय मैं तप्त बालुका और तप्त कुम्ब नामक दो नर्कों के बीच में था। इस शीतल वायू के संपर्क में आते ही उन नर्कों में पड़े हुए सभी जीवों की यातनाएं दूर हो गई। मुझे भी उतना ही आनंद मिला जितना स्वर्ग में रहने वालों को मिलता होगा। ये क्या हुआ। यों सोचते हुए हम सभी जीव आनंद की अधिक्ता के कारण चारों तरफ देखने लगे। तब हमें एक बहुत ही उत्तम नर रत्न दिखाई दिये। उनके साथ बिजली के समान कांतिमान एक भेंकर यमदूत चल रहा था, जो आगे होकर रास्ता दिखा रहा था। और कहता जा रहा था, महराज इधर से आईए, इधर से आईए। सैंकडों यातनाओं से व्याप्त नर्क को देखकर उस पुरुष रत्न को बहुत दया आ रही थी। उन्होंने यमदूत से कहा, हे यमदूत, बताओ तो जरा, मैंने कौन सा ऐसा पाब किया है, जिसके कारण अनेक तरह की यातनाओं से पूर्ण इन भेंकर नर्कों में से मुझे गुजरना पड़ रहा है, मेरा जन्म जनक वंश में हुआ था। मैं विदेह देश में विपिक्षित नाम से विख्यात राजा था और प्रजाजनों का भली भाति पालन कर रहा था। मैंने बहुत से यग्य भी किये, धर्म के अनुसार प्रत्वी का पालन किया, कभी युद्ध में पीठ नहीं दिखाई और अतितियों को कभी निराश नहीं लटाया, पित्रों, देवताओं, रिशियों और भ्रत्यों को उनका भाग दिया, बिना ऐसे किये कभी मैंने अन भ भी ग्रहन नहीं किया, जब गाएं पानी पीने की इच्छा से स्वयम ही पौसले पर चली जाती हैं, उसी तरह पर्व के समय पितर और पुन्यतिती आने पर देवता स्वयम ही अपना भाग लेने मनुश्य के पास आते हैं, जिस ग्रहस्त के घर से वे लंबी सांस लेकर निर पुन्य नश्ट हो जाता है और देवताओं का निश्वास तीनों जन्मों का पुन्य खत्म कर देता है, इसमें तनिक भी संदे नहीं है, इसलिए मैं देवकर्म और पित्र कर्म के लिए सदाही सावधान रहा, ऐसी दशा में मुझे इस अत्यंत दारुन नर्क में क्यों आन विनय युक्त हो गया और बोला, महराज, आप जैसा कहते हैं वो ठीक है, उसमें तनिक भी संदे नहीं, लेकिन आप द्वारा एक छोटा सा पाप हो गया, मैं उसे याद दिलाता हूँ, विधर्ब राजकुमारी पीवरी जो आपकी पत्नी थी, एक बार बीमार हुई, लेकिन उस वक्त आपने उनकी सेवा नहीं की, बस इसी कारण आपको इस भेंकर नरक तक आना पड़ा है, जो धर्मात्मा पुरिश अपनी पत्नी के स्वास्त का खयाल नहीं रखते, वह पित्रों का रिणी होने से पाप को पाते हैं और नरक में जाना पड़ता है, हे राजन, बस इतना ही आपका पाप है, इसके अलावा और कोई पाप नहीं है, इसलिए आईए, चलिए, अब पुन्य लोकों की तरफ चलते हैं। जहल रहे हैं, कहीं इनको गर्म कड़ाय में उबाला जा रहा है, कहीं ये बड़े बड़े पक्षी इनको नोच कर खा रहे हैं, ये सभी मानव बहुत ही जादा दुख उठा रहे हैं, ऐसा इन्होंने क्या पाप किया, जिसकी वजह से इनको इस नरक में भुगतना पड़ र हे राजन, जो भी नराधम अपने कानों से, अपने गुरु, अपने देवता, अपनी वेदों की निंदा सुनते हैं और उसको सुनकर प्रसन्न होते हैं, या फिर जो पौसले, देवमंदिर, ब्रह्मन के घर या देवाले के सभाभवन तुड़वाने की कोशिश करते हैं, वे सब इनी पापियों की तरहा चक्कियों में पीसे जाते हैं और इन नर्क में घोर यातनाएं जहलते हैं, इन नीच मानवों ने उपकार करने वाले लोगों के साथ भी करतगनता की है, इसलिए ये भूक से भी व्याकुल रहते हैं, इन खोटी बुद्धी वाले करतगन ल राजन अपने अपने कर्मों का फल भोगने वाले पुन्यात्मा और पापियों से संबंद रखने वाली ये सारी बाते नर्क के संक्षेप में हैं, अच्छा, अब आप आईए, कहीं और चलते हैं, इस समय यहाँ पर आपने सब कुछ देख लिया, ये आपके पापों का फल है, इतना कहकर सुमती ने अपने पिता से कहा, पिता जी, उसके बाद राजा विपिक्षित यमदूत को आगे करकर वहां से जाने को तयार हुए, यह देखकर यातना में पड़े हुए सभी मनुश्य चिलाने लगे, और उनसे प्रार्थना करने लगे, हे महराज, हम पर कृ करपा करें, दो घड़ी और ठहर जाएं, आपके शरीर को छू कर बहने वाली वायू, हमारे चित्त को बहुत आनंद दे रही है, और हमारी वेदनाएं काफी कम हो जा रही हैं, अता नर्श्रेष्ट, आप हम पर कृपा करें और थोड़ी देर और ठहर जाएं, उनकी ये बा में रहकर ऐसा कौन सा महान कार्य कर दिया, जिससे इन लोगों पर आनंद दाइनी वायू चल रही है, ये बात भी तो बताओ, यमदूत ने कहा, हे राजन, आपका यह शरीर पित्रों, देवताओं, अतितियों और भरत जनों से बचे हुए अन्न के सेवन से पुष्ठ इसलिए आपके शरीर को छूकर बहने वाली वायू बहुत आनंद दाइनी है, और इसके लगने से इन पापियों को इनके पापों से मुक्ति मिल रही है, आपने अश्वमेद आदी यग्यों का विदिपूर्वक अनुष्ठान किया, इसलिए आपके दर्शन से यमलोग के यंत्र, शस्त्र, अगनी और ये सारे पक्षी जो पीडन, छेदन और जलन के लिए कारण हैं, कोमल हो गए हैं, आपके तेज से इनका क्रूर स्वभाव भी दब गया है, इस पर राजा बोले, भद्रमुक, मेरा तो ऐसा विचार है कि पीडित प्राणियों को दुख से मुक करके उन्हें शांती परदान करके जो सुख मिलता है, वो मुनश्य को स्वर्ग लोग या ब्रमुलोग में भी नहीं मिल पाएगा, यदि मेरे समीप रहने से इन दुखी जीवों को नरक जैसी यातनाओं से भी छुटकारा मिलता है, तो मैं सूखे काठ की तरह यहीं अचल ह कर रहना चाहूंगा, यमदूत ने कहा, राजन आप चलिए यहां से, ये आपके रहने की जगा नहीं है, आप इन पापियों की यात्राओं को यहीं छोड़ दें और अपने पुन्ने से प्राप्त हुए दिव्य भोगों का उपभोग करें, राजन ने कहा, नहीं यमदूत जब तक ये लोग अत्यन्त दुखी हैं, मैं यहां से नहीं जाओंगा, अगर मेरे निकट रहने से इन नरकवासियों को सुख मिलता है, तो मैं यहीं रहूंगा, जो शरण में आने की इच्छा रखने वाले आतुर और पीडित मनुश्यों पर भले ही वह शत्रुपक्ष का क्रपा नहीं करता, उस पुरुष के जीवन को धिकार है, यदि मेरे अकेले के दुखी होने से बहुत से आर्त मनुश्यों को सुख मिलता है, तो मुझे कौन सा सुख नहीं मिला, इसलिए दूत, तुम लोट जाओ, मैं यहीं रहूंगा, इतना सुनने के बाद यमदूत ने चलिए, धर्मराज बोले, राजन, आपने मेरी भली भाती उपासना की है, इसलिए मैं तुम्हें स्वर्ग लोक में ले चल रहा हूँ, इस विमान पर आईए, विलम ना करिए, राजा ने कहा, धर्मराज, यहां नर्क में हजारो मनुश्यों कष्ट भोग रहे हैं, और मु धर्म, यदि आप दोनों जानते हैं कि मेरा पुन्य कितना है, तो उसे बताएं, धर्म ने कहा, महराज, जिस तरह समुद्र के जल बिंदू, आकाश के तारे, वर्षा की धाराएं, गंगा की बालु के कण और जल की बूदें असंख्य हैं, उसी तरह तुमारे पुन्य की भ पड़े हुए जीवों पर क्रपा करने की वज़ा से, तुमारा पुन्य लाखो गुना बढ़ भी गया है, रबश्रिष्ट, अपने इस पुन्य का फल भोगने के लिए अब आप देव लोग चलें, और इन पापियों को इसी नर्क में अपने कर्मों का फल भोगने के लिए छोड़ दें, इस पर राजा ने फिर कहा, देवराज, यदि मेरे समीप आने पर इन दुखी जीवों को कोई भी उँचा पद नहीं मिला, तो भी ठीक है, लेकिन इनके संपर्क में आने पर इने थोड़ा सा भी सुख मिला हो, तो मेरा सारा पुन्य इस पर नियोच्छावर है, इंद्र ने कहा, राजन, इस उदारता के कारण तुमने तो और भी उँचा स्थान प्राप्त कर लिया, देखिए, ये सभी पापी जीव नर्क से मुक्त हो गए, इतनी कथा सुना कर सुमती ने कहा, पिता जी, इसके बाद राजा विपशिक्त के उपर फूलों की स्वयम भगवान विश्णु उन्हें विमान में लेने आये और दिव्य धाम को चले गए, उस समय मैं और सारे पापी जीव उस नर्क यातना से छूट कर अपने अपने कर्म फलों के अनुसार अलग-अलग योनियों में चल पड़े, है पिता जी, इस तरह मैंने इन नर्को का वर्णन किया, उन पापों को बताया, जिनकी वजह से इन नर्कों को भगतना पड़ता है, और उन्हों पायों को कहा, जिसकी वजह से इन नर्कों से छुटका रापाया जा सकता है, ये मेरे पूर्व काल के सारे अनुभव थे, जो मैंने आपको बताए